चौदह फरवरी दो हज़ार सोलह का दिन बगोदर थाना क्षेत्र के गैंडा संतुरपी व बगोदर वासियों के इतिहास के पन्नों में काली तारीख के तौर पर दर्ज है। इसी दिन को याद कर आज भी बगोदर इलाके के लोग सिहर उठते हैं। बगोदर के इतिहास में ये बड़ी सड़क दुर्घटना थी, जिसमें बच्चे समेत बारह लोगों की दर्दनाक मौत हो गई और इस दर्दनाक मौत का गवाह बना था विसर्जन जुलूस।
के लिए, समाज को आगे बढ़ाने के लिए जिन्होंने शहादत दिया, जो हमारे बीच से चले गए, आज उन्हीं का सातवां पुण्यतिथि में हम लोग उपस्थित हैं। हम तमाम लोगों के, यहाँ के प्रमुख नागरिकों से मैं आग्रह करूंगा, माताओं से आग्रह करूंगा कि आज का दिन दुखद दिन है, बोलने का दिन नहीं है। यही है कि हर व्यक्ति आया है तो जाएगा, लेकिन जाने का कोई समय और कुछ समय होता है।
जो दुखद घटना हुई थी, आज उनको भी नमन करते हैं। और संजय बर्नवाल जी, सुखदेव पंडित जी और रामप्रसाद बर्नवाल जी, जो तीनों ही बहुत ही सामाजिक व्यक्ति थे और सामाजिक कार्यों के लिए हमेशा आगे बढ़ चढ़कर अपनी भूमिका निभाते थे।
इस दर्दनाक हादसे को याद करते हुए मंगलवार श्रद्धांजलि सभा का आयोजन कर मृतकों को नमन किया गया, जहां सभी मृतकों की याद में श्रद्धांजलि देते हुए दो मिनट का मौन धारण किया गया। बीते सात साल पहले चौदह फरवरी दो हज़ार सोलह को ही सड़क हादसे के बाद भी क्षेत्र में अन्य कई सड़क दुर्घटनाएं हुई, लेकिन मौजूदा दौर में बगोदर में सड़क यातायात व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए बगोदर चौक से लेकर थाना के समीप हजारीबाग जाने वाले मोड़ पर आज तक ट्रैफिक पुलिस की सुचारू रूप से नियुक्ति नहीं की जा सकी है, जिससे आज भी बगोदर चौक पर घटनाओं के डर के साए जिससे आज भी बगोदर चौक पर लोग घटनाओं से डर के साए में रहते हैं। ट्रैफिक व्यवस्था को लेकर अब तक किसी भी तरह से कोई पहल नहीं की गई है।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।